नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपनी यूट्यूब चैनल कौर में जाब प्रप्रप्रिशन पर दोस्तों आज की इस वीडियो श्रीज में हम लोग बात करेंगे कुछ टुड़ी की जो इंपॉर्टन न्यूज अप्डेट्स है यहां पर कुछ इंपॉर्टन न्यूज आपको मिलती रहेंगी तो चली देख लेते हैं आज की एक दू कुछ इंपॉर्टन न्यूज क्या है तो पहले दोस्तों जो न्यूज आज की इंपॉर्डन न्यूज यहां पर निकल करा रही है तो यह आपका निकल करा रही है जो 10,768 आपकी L.D.Gate सिछक की जो परिक्षा हुई थी 29 जुलाई को तो उसके यहां पर रिजल्ट के बारे में बात की जा रही है और न्यूज पत्र के बारे में बात की जा रही है और यहां पर बताया जा रहा है कि इसी माह के अंत में या आपको नौंबर माह के इसी माह के अंत में आपको जुलाई तक मादिमिक कालेजियों को 10,768 सिच्चक अगले माह मिलने की यहां पर उम्मीद है ठीक है उत्तरबदेश लोक सेवा आयोग यानि की UP PSC में मुल्यंकन कार लगभग पूरा हो गया है रिजल्ट इसी माह के अंद तक या फिर दीवाली के आस्वास घोसित होने के संकेत हैं जी हा अब सुरों की मानुत चैनितों से विबसाइट पर आविदन लेकर उसी के जरिये न्यूक तिपत्र यहां पर दिये जाएंगी प्रवेस की राजकी मादमिक कालेजों में एल्टी ग्रेट सिचकों के पद बड़ी संख्या में लंबे समय से खाली हैं अमानुक सिच्छा विभाग ने इन सिचकों का चैन बहतर तरीके से हो इसलिए पहली बार UPPSC को लिखित परिच्छा कराने की जिम्मेदारी यहां पर सौपी गई है UPPSC ने यहां पर जैसा कि आप लोगों को पता है कि 29 जुलाई को विभी ने जुलो में इसका इंतिहान कराया था परिचातियों ने परिच्छा पर तमाम आरोब जरूर लगाया और कई प्रक्रणों को हाई कोर्ट तक पुचुनोती दी गई इधर सासन के निर्देश पर UPPS वो यमार सीट का तेजी से मुलेंकन करा रहा था यहां कार अब लगभाग पूरा हो गया है उत्तरबदेश लोग से आयोगने परड़ाम यहां पर देने की तारीक का अभी आपचारिक एलान नहीं किया है लेकिन सची उजगदीश का कहना है कि रिजल्ट इसी माह के अंतिय या फिर दीवाली के आसपास देनी की तयारी यहां पर चल रही है वादमिक सिचाववाक ने इस बार राजगी सिचको का आनलाइन तवादला कराया था यहां प्रयोग कारगर रहने के पर एल्टी गेट सिचको की निउट के लिए भी अपसर विबसाइट तयार करने में ज भरती की लिखित परिच्छा से सम्मंदित तो देखे लिए एक लेते हैं ये न्यूज यहां पर क्या है तो यहां पर पुनर मुल्यांकन की वेबसाइट तयार कल सी होंगे आवेदन तो देखे दोस्ते आवर पुनर मुल्यांकन की वेबसाइट तयार किर देगी है और कल से इसमें आवेदन किया जाने की यहाँ पर बात की जा रही है तो परिसदी स्कूलों में 68,500 सहायक अध्यापक भर्ती की लिखित परिच्छा की उत्तर पुस्तिकाओं के मुल्यंकन के लिए वेबसाइट तयार हो गई है गुर्वार्स से इनके लिए आवेदन यहाँ पर किये जाएंगे परिच्छा नियामक प्रादिकारी कारले इस समन्द में बिस्तर दिसार देस बुद्वार को जारी करेगा सिच्छक भर्ती की लिखित परिच्छा में गरबडियों की उच्छ तरी जान सवीदिं की रिपोर्ट मिलने के बाद मुख्यमंत्री ने अभ्यार्थू के उन आरोपों का संग्यान लिया है जिसमें कहा गया है कि मुलैंकन सही से नहीं हुआ है अब दोबारा मुलैंकन के लिए हर अभ्यार्थी आनलाइन आवेदन कर सकता है सासर ने इसकी विब्साइट वा प्रोफार्मा तयार कर लिया है अभ्यार्थी गुर्वार से आवेदन यहाँ पर कर पाएंगी तो दोस्तों यहाँ पर 20 तारिक तक आवेदन किये जाएंगे और दोबारा मुल्यांकन के लिए किसी बेब्यात्यू को यहाँ पर कोई सुल्क नहीं दे रहा होगा, आप आवेदन करके दोबारा मुल्यांकन के लिए अपना आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं, तो दोतों यह द बिलते हैं नए वीडियो के साथ तब तक लिए थैंक्स पर वाचिंग